दोस्तों kohinoor के बारे में कौन नहीं जानता, जिसको इमेजिन करते ही हमारे दिमाग में एक ऐसी इमेज बनती है जो ब्राइट और चमकती हुई होती है। और यही चीज साल अठारह में यानी ईयर 1839 में अंग्रेजों द्वारा इंग्लैंड ले जाई जाती है। लेकिन यार हाल ही में 8 सितंबर को 2022 Queen Elizabeth II की डेथ हो जाती है और अब वही सवाल वापस से उठने लगता है कि क्या kohinoor अब वापस से भारत आएगा। दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि kohinoor की हिस्ट्री, इतिहास क्या रहा है और क्या kohinoor वापस से भारत में आप लोगों को देखने को मिलेगा।
ब्रिटेन में महारानी का निधन हुआ तो हिंदुस्तान में kohinoor हीरे पर चर्चा शुरू हो गई।
The Kohinoor diamond is currently set in a platinum crown which was created for Queen Elizabeth for the 1937 coronation.
Kohinoor अभी ब्रिटेन के पास है, लेकिन India इस पर अपना दावा करता है।
यार kohinoor की जो कहानी है वो शुरू होती है 625 एडी में, जब किंग पुलाकेशी सेकंड के द्वारा मां भद्रकाली का मंदिर आंध्र प्रदेश में हनमकोंडा और वरंगल सिटीज के बीच में बनाया जाता है। बाद में ये रीजन काकतीय साम्राज्य द्वारा लिया जाता है। ये जो काकतीय समुदाय है ये मां भद्रकाली को अपनी कुलदेवी मानने लगते हैं और उनकी लेफ्ट आई में एक diamond फिक्स करते हैं। लेकिन यार उसके बाद 1310 एडी में अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली के सुल्तान बन जाते हैं और वो काकतीय जो समाज है, समुदाय है, उसको गिरा देते हैं और वहां पे अपना खुद का साम्राज्य स्थापित करते हैं। और यार इतिहास में दिए गए तथ्यों के माने तो इसके लिए वो अपने खास यानी विशेष मलिक कफूर को चुनते हैं। यानी कि काकतीय समाज खत्म होने के बाद जो भद्रकाली मंदिर से लूट मिली है वो अलाउद्दीन तक लेके आने के लिए। और यार यही कारण है कि जो kohinoor है वो अलाउद्दीन खिलजी के पास पहुंचता है। अलाउद्दीन खिलजी से वही kohinoor इब्राहिम लोदी के पास पहुंचता है और जिससे इसे मुगल ले लेते हैं। और ये हमें कैसे पता चला? 1526 एडी में बाबर द्वारा लिखी गई डायरी में पानीपत के प्रथम युद्ध में अब्राहम लोदी को हराया जाता है और जिसके बाद kohinoor को बाबर का बेटा हुमायूं अपने कब्जे में कर लेता है और जिसके बाद पीढ़ी दर पीढ़ी यानी कि उनके बेटे हुमायूं के पास, उसके बाद उनके बेटे अकबर के पास और उनके बेटे जहांगीर के पास और फिर उनके बेटे shah jahan के पास और अंत में औरंगजेब को यह मिलता है। अब यार 625 एडी से यहां तक पहुंचते पहुंचते kohinoor ने अपनी चमक कहीं ना कहीं खो दी थी, जिसके कारण औरंगजेब ने ये kohinoor वेनिस शहर से आए इसके जौहरी होर्तेसो बोर्जरियो को दिया। और उसने क्या किया, इस diamond की चमक वापस लाने के लिए, इसको शेप में बनाने के लिए इसको इतना घिसा कि 793 कैरेट का जो diamond था वो सिर्फ मात्र 186 कैरेट का ही रह गया। और यार इंटरेस्टिंग बात यहां पे क्या है कि ये सब देख के औरंगजेब ने 10,000 रुपए का जुर्माना उससे वसूल किया। साल सत्रह सौ उनचालीस में नादिर शाह India आते हैं और करनाल में हुए युद्ध के बाद मुगलों को हरा के दिल्ली पे कब्जा कर लेते हैं, जिसके बाद वहां पे एक अफवाह फैलती है कि मोहम्मद शाह का कत्ल नादिर शाह ने कर दिया है और आम लोगों ने नादिर शाह के सिपाहियों को मारना शुरू कर दिया। अब यार हिस्ट्री में तो यह भी बताया गया है कि इस पूरे कत्ले आम में बीस हजार से ज्यादा लोगों को मारा गया। जिसके बाद मोहम्मद शाह ने नादिर शाह को इस कत्ले आम को रोकने को कहा। नादिर शाह ने इस कत्ले आम को रोकने के बदले सौ करोड़ रुपए मांगे उनसे। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि मोहम्मद शाह ने अपनी ही दिल्ली लूट के इनको दे दी। हिस्ट्री में यहां तक दिया गया है कि नादिर शाह की सभा में नाचने वाली ने मुखबरी की kohinoor की। उसने बताया कि मोहम्मद शाह अपनी पगड़ी के अंदर kohinoor लगा के रखते हैं। जिसके बाद नादिर शाह ने पगड़ी बदलने की जो रस्म होती है उसके बहाने मोहम्मद शाह की पगड़ी अपने पास ले ली और इस तरीके से जो kohinoor है वो नादिर शाह के पास आ गया। जेम्स फ्रेजर की एक बुक है the history of Nadir Shah, जिसमें बताया गया है कि जब नादिर शाह वापस ईरान जा रहे थे तो अपने साथ इकसठ करोड़ रुपए का खजाना लेके जा रहे थे और साथ में shah jahan का पिकॉक थ्रोन जिसकी कीमत लगभग नौ करोड़ रुपए थी वो भी अपने साथ लेके जा रहे थे। दोस्तों इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस पूरे खजाने को नादिर शाह को ले जाने के लिए सात सौ हाथी, चार सौ ऊंट और सत्रह हजार घोड़ों की जरूरत पड़ी। और यार इसमें से कुछ खजाना तो रास्ते में सैनिकों ने जमीन पे गिरा दिया। और ये पहली बार था कि kohinoor भारत से बाहर गया। और यार ट्विस्ट यहां से आता है, नादिर शाह की हत्या के बाद उनके ही बॉडीगार्ड अहमद शाह के पास kohinoor चला जाता है। इसे अठारह सौ तेरह में पंजाब के शासक रंजीत सिंह ने वापस ले लिया और इस तरीके से kohinoor वापस से भारत आया। ये जो रंजीत सिंह जी थे ना, ये kohinoor को हमेशा अपने पास रखते थे और लोग तो kohinoor को यहां तक भी कह देते थे द सिंबल ऑफ रंजीत सिंह। और इंटरेस्टिंग बात यहां पे क्या है कि अगर वो कोई लोकेशन पे नहीं जा पाते थे, किसी जगह पे नहीं जा पाते थे, तो वो kohinoor को वहां पे भेज देते थे उनके सिंबल के तौर पे। और इस समय तक अंग्रेज जो है वो भारत में आ चुके थे, जिसके बाद एंग्लो सिख युद्ध हुआ। और उसके बाद अठारह सौ उनतालीस में रंजीत सिंह की मृत्यु के बाद उनके बेटे को सत्ता संभालने के लिए दे दी जाती है। उनके जो बेटे रहते हैं उनकी उम्र महज पांच साल होती है उस समय। और ऐसे में अंग्रेज चालाकी से kohinoor ले लेते हैं। जो रंजीत सिंह के पुत्र है दिलीप सिंह, उनसे एक अग्रीमेंट पे सिग्नेचर ले लेते हैं अंग्रेज। और वो अग्रीमेंट में क्या लिखा होता है कि भैया kohinoor अब से हमारा है, ये जो हीरा है ये अब से हमारा है। और उन्हें भी यानी कि दिलीप सिंह जी को भी इंग्लैंड भेजने की तैयारी करते हैं। अब यहां पे जैसे ही अंग्रेजों के पास kohinoor पहुंचता है, वो इसे जल्दी से जल्दी इंग्लैंड भेजना चाहते हैं queen victoria के पास। अब अंग्रेजों ने एक सीक्रेट मिशन के तहत एक जहाज जा रहा था इंग्लैंड मीडिया के नाम पे, उसमें ये जो हीरा है ये रखवा देते हैं। जब ये जहाज इंग्लैंड जा रहा था ना, तो इसने बहुत सारी मुसीबतों का सामना किया। नौबत तो ये भी आई कि इस जहाज पे लोगों को हैजा फैल गया था। और बस इतना ही नहीं, इंग्लैंड पहुंचने के लिए इस जहाज को बहुत सारे समुद्री तूफानों का सामना करना पड़ा। और इंग्लैंड पहुंचते पहुंचते ये जहाज दो हिस्सों में हो गया था। अब जैसे तैसे ये जो जहाज है इंग्लैंड पहुंचता है, और kohinoor को queen victoria को दे दिया जाता है, लेकिन उन्होंने इसे पहना नहीं। और कहा जाता है कि जब दिलीप सिंह जी बड़े हुए तो उन्हें इस kohinoor को दिखाया गया और दिलीप सिंह जी ने कहा कि ये हीरा वैसा नहीं है जैसा हुआ करता था, और queen victoria को ये रखने के लिए कह दिया कि आप रखिए। तो दोस्तों ये जो कहानी थी ये पूरी kohinoor की कहानी थी, कैसे kohinoor मिला और कहां-कहां इसने ट्रेवल किया है, कितना पुराना है। अब बात करते हैं एलिजाबेथ सेकेंड की डेथ के बाद क्या kohinoor वापस से भारत में आ सकता है। दोस्तों साल 2016 में kohinoor को भारत वापस लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक अपील डाली गई थी, जिसमें कल्चर मिनिस्टर जो थे उन्होंने कहा kohinoor अब वापस भारत नहीं आ सकता क्योंकि इसे अंग्रेजों द्वारा चुराया नहीं गया है। सेकंड एंग्लो सिख वॉर के दौरान खुद दिलीप सिंह जी ने एक अग्रीमेंट, एक ट्रीटी पे साइन करके kohinoor को अंग्रेजों को दिया था। साल 1970 में convention on the means of prohibiting and preventing the illicit import export का एक अग्रीमेंट बनाया जाता है, जिसकी माने तो अब कोई भी कंट्री किसी भी कंट्री से कोई चीज वापस नहीं मांगेगी जब तक उसे चुराया ना गया। और India भी इस अग्रीमेंट में सिग्नेटरी है, मतलब उन्होंने भी वहां पर साइन किए हैं। तो यार ऐसे में अब चीजें तो यही निकल के आती है कि kohinoor वापस से भारत में नहीं आएगा, आने वाली जो queen होंगी वो अपने क्राउन पे उसे लगाएंगी। यार बस ये वीडियो यहीं तक था। आई होप, मैं उम्मीद करूंगा कि kohinoor जो हीरा है उसकी पूरी हिस्ट्री अभी तक आपको शॉर्ट में, ब्रीफ में मैंने आपको समझाने की कोशिश की, आपको पता चल गई होगी। और भारत आने की जो बात रही, अभी मीडिया में, न्यूज़ में चीज़ें जो फैल रही हैं कि यार kohinoor को वापस भारत आना चाहिए, बट जो पीछे के अग्रीमेंट हो रखे हैं, जो हिस्ट्री है, जो तथ्य है, जो फैक्ट है, प्रैक्टिकल है, उसके अकॉर्डिंगली जो था वो यही था यार, मुझे नहीं लगता। और जो भी अभी तथ्य हैं उनके हिसाब से वापस आना बहुत मुश्किल है। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आने वाले वीडियोस में और कंटेंट के लिए बने रहिएगा साथ में। तब तक के लिए stay tuned, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.